हमारे यहाँ गुजरात में मूलतः ये जो महीना है जुलाई और अगस्त का, ये इसके लिए बेस्ट होता है। आठ से नौ महीने तक ये फसल रहती है और इसके दो से तीन तूर जो रहते हैं एरंडी के, वो हम काटते हैं और बाद में थ्रेसर की मदद से उसको निकाल कर और मंडी तक पहुंचाते हैं। मित्रों, एरंडी के दाम भी काफ़ी अच्छे मिलते हैं। अभी छब्बीस सौ रुपये चालीस के जी के जो लास्ट सीजन में हमने बेचे थे एरंडी के, मतलब किसानों के लिए ये फ़ायदे का ही सौदा है। मित्रों, हमारे यहाँ ख़ास करके यहाँ पे जो एरंडी की फसल होती है उसकी वैरायटी होती है गुजरात दो, गुजरात ग्यारह, जो यहाँ की फेमस वैरायटी है, यहाँ के किसान इस उत्पादन लेते हैं। और बहुत सी रिसर्च वैरायटी है, जैसे पारसिया है, जैनित है, सागर लक्ष्मी है और मंगलम के सीड्स आते हैं। तो मित्रों, हमने इस बार जो पसंद किया है कि एरंडी का बीज होता है वो मंगलम का किया है। ये जो आप देख रहे हैं मंगलम सीड्स एरंडी के, जिसको हम इस बार बोने वाले हैं। मित्रों, arandi kikheti के लिए जो सबसे पहले हमें ज़मीन तैयार करनी होती है, तो ये ज़मीन जो आप देख रहे हैं, जो क्यारे बने हुए हैं, वो हमने रेडी कर लिया है, एकदम रेडी है बुआई के लिए ये ज़मीन। तो चार फीट के अंतराल पे इसका गैप है और एक बीज की बुआई एक से डेढ़ फीट की दूरी पर करें, क्योंकि ये जो एरंडी की फसल होती है काफ़ी हाइटेड होती है और उसका घेराव भी अच्छा होता है, तो इसके लिए कम दूरी पे करना उचित नहीं होगा। मित्रों, आगे आगे बुआई के समय का भी वीडियो हम बनाएंगे, किस तरह बुआई करते हैं और फसल जब निकलेगी तो उसका वीडियो भी बनाएंगे। आगे आगे मतलब एरंडी के खेती के बारे में जो जो शुरू से लेके है वो हम आपको बताते जाएंगे। और भी कोई आपको क्वेश्चन हो तो हमें ज़रूर कमेंट कर सकते हैं। और आज की वीडियो ये हमारी कैसी लगी प्लीज़ हमें बताएं, कमेंट करें और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें।